बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ क्रिस्पी Chicken Cheese Pratha की quick and easy recipe share करूंगी। पराठा बनाने के लिए पहले हम dough रेडी करेंगे। Dough के लिए हमें चाहिए दो कप मैदा, वन टेबलस्पून साल्ट। अब हम मैदे को गूंद लेंगे नॉर्मल पानी के साथ। जिस तरह से हम डेली घर में आटा गूंदते हैं सेम वैसे हमने dough को गूंद लेना है। Dough को हमने बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रखना। ये देखिए सॉफ्ट सी dough रेडी है। अब हम इसको कंटेनर में शिफ्ट कर देंगे। लाइट सी ऑयल की ब्रशिंग करके इसको हम कवर करके रख देंगे रेस्ट के लिए। 20 मिनट का हम इसको रेस्ट देंगे। 20 मिनट का रेस्ट देने के बाद हम इसके पेड़े बना लेंगे। ये देखिए मीडियम साइज़ के हमने पेड़े बना लेने हैं। बाकी के पेड़े भी हम इसी साइज़ के बना लेंगे। ये देखिए पेड़े रेडी हैं। अब हम इनको बेल लेंगे हल्का हल्का मैदा डस्ट करते हुए काउंटर पे हम इनको बेलन की हेल्प से बेल लेंगे। अब हम इस पर ब्रशिंग कर देंगे मेल्टेड बटर की। आप बटर की जगह पे ऑयल की भी ब्रशिंग कर सकते हैं। इस पूरे को हमने बटर के साथ कवर कर दिया है। अब हम इस पर मैदा स्प्रिंकल करेंगे। इस तरह से रोल करते हैं हम इसको फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इसको मैंने रोल कर लिया है। अब इस तरह से हमने इसको प्रेस करना है ताकि जो एक्स्ट्रा एयर है वो निकल जाए। अब हम इसको प्रॉपर शेप दे देंगे बल वाले पेड़े की। ये देखें इस तरह से हमने बल वाले पेड़े की शेप दे देनी है। ये बल वाले पेड़े की बिल्कुल परफेक्ट शेप है। इसी तरह से बाकी के पेड़ों को भी हम शेप दे देंगे फोल्ड करते हुए। ये देखें मैंने सारे पेड़ों को शेप दे दी है। अब हम इसको कंटेनर में शिफ्ट कर देंगे रेस्ट के लिए। इसको हम कवर करके रख देंगे। आधे घंटे का हम पेड़ों को रेस्ट देंगे। रेस्ट देने से पराठे में बहुत सारी लेयर्स बनती हैं। आधे घंटे के लिए मैं इसको फ्रिज में रख दूंगी। तब तक हम चिकन की फिलिंग रेडी करते हैं। फिलिंग के लिए हमें चाहिए boiled shredded chicken one cup, small capsicum half, one chopped onion, green chilli, ज़ीरा half teaspoon, salt one teaspoon, chilli flakes one teaspoon, oil two tablespoon, sauces में है soya sauce one tablespoon, vinegar one tablespoon. अब हम चिकन को रेडी करते हैं। पैन में ऑयल को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे, साथ ही हम इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे और ज़ीरा को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हम फ्राई करेंगे। साथ ही इसमें मैंने साल्ट ऐड कर दिया है। बॉयल श्रेडेड चिकन, चिकन को हम तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। ये देखें चिकन फ्राई हो चुका है, बहुत प्यारा सा कलर आ चुका है। अब हम इसमें वेजीज ऐड कर देंगे।
अनियन, कैप्सिकम, ग्रीन चिली मैंने ऐड कर दी है। आप कोई सी भी वेजेस डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब इनको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। वेजेस को हमने ओवर कुक नहीं करना, इनको हमने जस्ट सोते करना है। तीन से चार मिनट तक हम इनको सोते कर लेंगे। वेजेस को सोते करने के बाद हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। चिली फ्लेक्स को भी हम लाइट सा कुक कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे sauces, vinegar, soya sauce. Flame को हम हाई रखेंगे ताकि जो सॉसेस का पानी है वो ड्राई हो जाए। दो से तीन मिनट के बाद फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। ये देखें चिकन रेडी है। इसको ठंडा होने के लिए हम रख देंगे। फिलिंग के लिए चिकन बिल्कुल रेडी है। फिलिंग के लिए चिकन के साथ जाएगा mozzarella cheddar cheese, one and half bowl. ये देखिए पेड़ों को रेस्ट दिए हुए आधा घंटा हो चुका है। ये कितने सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इनको बेल लेंगे हल्का हल्का मैदा लगाते हुए। हल्के हाथ से हमने इनको बेल लेना है। मैंने इसको फुल साइज़ में बेल लिया है। अब पराठे के हाफ पार्ट में हम चिकन लगा देंगे। चिकन को हम कवर कर देंगे मोज़रेला चेडर चीज़ के साथ। अब हम पराठे को मून शेप दे देंगे। इस तरह से हमने साइड से इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद फोक से हम इसको प्रेस कर देंगे ताकि जो चिकन है वो बाहर ना निकले। हल्का हल्का बेलन से हम इसको प्रेस कर लेंगे। तवे को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम इस पर बटर की ब्रशिंग करेंगे। अब पराठे को हम फ्राई कर लेंगे। ऑयल टू टेबल स्पून। अब पराठे को हम फ्राई कर लेंगे हल्का हल्का हिलाते हुए। ये देखें पराठे की एक साइड पक चुकी है। अब हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे। ये देखें पराठे पे कितना प्यारा सा कलर आया है। मैंने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई किया है, हाई फ्लेम पे नहीं। अगर आप हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो पराठा जल जाएगा। आप फ्लेम चेक कर सकते हैं। ये देखें पराठे की दूसरी साइड भी रेडी है। कितना प्यारा सा इस पर गोल्डन ब्राउन कलर आया है। पराठे की दोनों साइड्स रेडी हैं। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में मैंने बटर शीट लगा दी है ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो बटर शीट पे आ जाए। पराठा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसी तरह से बाकी के पराठे भी बना लेंगे। ये देखें दूसरा पराठा भी हमारा रेडी है। इस पर भी कितना प्यारा सा कलर आया है, बिल्कुल नहीं जला, एक जैसा इवन कलर आया है। सारे पराठे फ्राई हैं। मैं आपको एक पराठा दिखाती हूँ कट करके।
ये देखिए कितना इजीली कट हो रहा है। ये बहुत ही सॉफ्ट और क्रिस्पी है। अभी बहुत गर्म है। ये देखिए मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ कितना चीज़ी है और वेजेस का कलर आप देख सकते हैं, नज़र आ रहा है। ये देखिए अंदर से आप इसकी फिलिंग चेक करें। माशाल्लाह। आप इसको केचप के साथ सर्व करें। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। टी टाइम के लिए ये बिल्कुल बेस्ट मेन्यू है और टेस्ट में भी बहुत ज़बरदस्त है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching.